नमस्कार। आप combo समझते होंगे, दो आसनों को जो मिलाते हैं combo होता है। एक आसन को दूसरे आसन में मिलाकर दूसरा आसन वापस करना, उसको संपुटन कहते हैं। जैसे आपने किताब देखी होगी, उसमें बीच में कागज होते हैं और साइड में जो है जिल्द होता है, यानी कवर होता है, उसके बीच में वो सैंडविच, एक सैंडविच भी आप नई भाषा में समझे तो ब्रेड, दो ब्रेड के बीच में कुछ डाला जाता है, वो सैंडविच होता है। तो वैसा ही सैंडविच मैं आपको एक योग आसन का बता रहा हूं। आपने पीछे जो है एक आसन मैंने आपको बताया था, ऊर्ध्व प्रसारित पादासन, यानी पैर को ऊपर सीधा करना। तो उसी आसन के साथ हम एक आसन और मिलाएंगे जिसको कहते हैं सुप्त बद्ध कोणासन, जिसको हम आईबीएस की प्रॉब्लम में इस आसन का उपयोग करते हैं, या मूत्र संबंधी विकारों में माताओं बहनों के आई जो मंथली प्रॉब्लम है उनके लिए उस आसन का उपयोग करते हैं। लेट के बटरफ्लाई की तरह जो आसन होता है। हम दो आसनों के कॉम्बिनेशन से कहाँ फायदा लेंगे? नाभि से नीचे के पार्ट में इसका बहुत अच्छा लाभ है, पेट की गैस में भी इसका अच्छा लाभ है, और साथ में घुटना दर्द, गाउट की प्रॉब्लम या गठिया हो या पैर पैर जो है उसमें सुन्न रहता हो या वेरिकोज वेन्स हो, ऐसी स्थितियों में ये बहुत अच्छा लाभकारी सिद्ध होता है। साथ में जो माताएं बहनें प्रेगनेंसी टाइम की वजह से पेट के ऊपर फैट और उससे परेशान है उनके लिए भी, लेकिन इसके साथ कुछ आसन और भी करने चाहिए, जैसे हलासन है या सर्वांग आसन है, वो साथ में करने चाहिए। लेकिन इस आसन का अपने आप में पेट को नरम करने के लिए बहुत लाभकारी जो है वो परिणाम है। अब करना कैसे है, देखिए वैसे सीधा सीधा तो कर सकते हैं, लेकिन आज मैं आपको किसी प्रोब यानी रस्सी या चुन्नी का सहारा लेकर इसको करें तो ज्यादा अच्छा हमारा जो है एक बैलेंस बन जाएगा, क्योंकि पैर जब ऊपर जाते हैं तो यहाँ पर बैलेंस नहीं बन पाता कई लोगों का, यहाँ टिकते नहीं है पैर। तो उसके लिए एक बहुत आसान तरीका मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए चुन्नी के इस तरीके से आप इसको जो है वो फोल्ड कर लेंगे, इसको पकड़ लेंगे तो देखिए कितना आसानी से जो पैर है ये ऊपर हो जाता है। तो अब करने का तरीके से बात करें, देखिए सुबह खाली पेट आप कर सकते हैं, शाम को खाली पेट कर सकते हैं। साथ में कोई आसन, योग आसन आप कर रहे हैं तो उन आसनों में जो लेट के, सीधे लेट के आसन करते हैं उनके बीच में इस आसन को आप डाल सकते हैं। ये दोनों आसन ही उसी क्रिया में आ जाएंगे। तो पहला आसन क्या होगा, ये दोनों पैरों को मिला लिया और ये चुन्नी जो है ये पैरों के अंदर ऐसे डाल दी और इस तरीके से आप लेट गए। ये हमारा हुआ सुप्त बद्ध कोणासन, यानी दोनों पैरों को ऐसे मिलाकर और दोनों घुटने जो है बाहर की ओर खोलना है। ये आसन बहुत अच्छा है पेट की नसों को नरम करने के लिए। यहाँ पर किसी को टाइटनेस रहती हो तो उसमें ये पेट को नरम करता है, इन नसों को खोलता है, सिवनी नाड़ी के आसपास को बहुत अच्छा सुकून देता है। मूत्र संबंधी विकारों में भी इस आसन का अच्छा लाभ है और पेट की नसों को नरम करने में तो इसका विशेष महत्व है। तो ये माताओं बहनों के लिए तो वैसे भी बढ़िया है, क्योंकि ओवरी का जो एरिया है वो पेट में ही होता है, उसको एक ब्लड सर्कुलेशन पहुंचाने के लिए ये आसन अच्छा है। लेकिन इन दोनों आसनों को मैं जो आपको बता रहा हूं, ये संपुटन जो है यानी फर्स्ट आपका सुप्त बद्ध कोणासन होगा, दूसरा जो है वो इसमें दोनों पैरों को ऐसे मिला के और ऊपर की ओर धीरे धीरे उठा लिया और इस तरीके से दोनों पैरों को ऊपर की ओर खींचना, पंजों को अपनी ओर खींच के रखना, पिंडलियाँ जो है वो खींची हुई तनी हुई रहेंगी, पैर एकदम सीधे रहेंगे और श्वास छोड़ते हुए ऊपर की ओर जाना है। यहाँ पर हल्का श्वास लेते रहें, छोड़ते रहें। आधा मिनट कम से कम आपको टिकना है। देखिए जितनी जल्दी करेंगे, जल्दी का काम शैतान का होता है, जितना धीरे धीरे करेंगे उतना उसका लाभ मिलेगा। जैसे ही आपका पैर यहाँ पर रहेगा, ब्लड का सर्कुलेशन एकदम नीचे पैरों की ओर उल्टा चलेगा। उल्टा ब्लड सर्कुलेशन चलाना हमारी बॉडी के लिए बहुत बढ़िया है, मैंने आपको पहले वीडियो में बताया है। लेकिन आज जो है वो संपुटन के बारे में बता रहा हूँ। दो आसनों के कॉम्बिनेशन से हम हमारे शरीर को कैसे लाभ दे सकते हैं उसके लिए बता रहा हूँ। तो ये आसन हमारी एड़ी दर्द का हो, चाहे हमारी पिंडलियां जो है बहुत टाइट रहती है उनके लिए हो, चाहे घुटना दर्द हो, चाहे हमारी थाइज की मसल्स के लिए हो, कमर के लिए हो, उनमें दोनों तीनों प्रॉब्लम जो है उनमें ये लाभ करने वाला है। अब यहाँ से धीरे धीरे ऐसे पैर को और पकड़ते हुए इस तरीके से इस आसन में यहाँ पर आ जाएंगे। ये संपुटन हो गया। देखिए आपने हमने क्या किया, पहला आसन था सुप्तबद्ध कोणासन, दूसरा आसन ऊर्ध्व प्रसारित पादासन, और फिर वापिस पुनः उसी स्थिति में आ गए जिस स्थिति से गए थे, जिसको कहते हैं सुप्तबद्ध कोणासन। तो ये एक दो एक की क्रिया हो गई है और इसको ही हम सैंडविच कह सकते हैं। तो ये दो आसनों को आपस में सैंडविच की तरह, तो ऊर्ध्व प्रसारित पादासन जो है ये इसमें मुख्य आसन है, इसको हमने बीच में लिया है, और जो आ, नीचे वाला सुप्तबद्ध कोणासन है ये दोनों तरफ ब्रेड की तरह हमने काम में लिया है। तो यहाँ पर आधा आधा मिनट भी कर सकते हैं, आधा मिनट यहाँ रुके, आधा मिनट ऊपर रुके और फिर आधा मिनट वापस नीचे। अब यहाँ पर जब इसको खींचेंगे तो आप ये ध्यान रखें कि नीचे जो हमारी रीढ़ की हड्डी के दोनों ओर की हड्डियां हैं, जो हमारे कुल्हे हैं, उनको एकदम ढीला करके जमीन पे टिकाना है। कमर का बीच का हिस्सा जो कर्व है उसको भी जमीन पे टच करने की कोशिश करना है। इससे जो है हमें एक अच्छा लाभ जो है वो मिलने की पूरी संभावना रहेगी। ब्लड सर्कुलेशन हमारा सीधा जाएगा, कमर के अंदर जो खिंचाव है उस खिंचाव में भी हमें एक अच्छा सुकून जो है वो मिलने वाला हो जाएगा। अब ये धीरे धीरे आप अपना अभ्यास बढ़ा सकते हैं। जैसे एक मिनट जो है वो आप नीचे सुप्त बद्ध कोणासन करेंगे तो एक मिनट आप इस आसन को भी करें। एक एक मिनट की इस तरीके से तीन से पांच रिपीटेशन आप अगर कर लेते हैं तो आपको बहुत अच्छा फील होगा, बिना किसी बड़ी मेहनत के, बिना किसी खिंचाव के। हाँ, ध्यान रखना है प्रेगनेंसी टाइम में, पीरियड्स टाइम में, ऐसे समय में इन आसनों को नहीं करना चाहिए। और जो हार्ट की प्रॉब्लम है, गंभीर रोग जो भी हो, जो भी ऑपरेशन हुए हो, उन उन स्थितियों में आपको डॉक्टर से राय लेकर ही करना चाहिए। इस तरीके से मैंने एक मिनट पहले कर लिया, एक मिनट ऊपर उठा के एक मिनट नीचे, ऐसा हमारा तीन मिनट का एक combo हुआ। तो ऐसे आप तीन कर सकते हैं या पांच कर सकते हैं। पंद्रह मिनट तक आप इसको करेंगे, आपको लगेगा कि जैसे नाभि से नीचे की जो एक स्थिति थी उसमें एक एनर्जी का आभास आपको मिलेगा, आपको फील होगा। जो एक खिंचाव से जैसे पांव ऊपर किया और उसके खिंचाव से जो पेट पे प्रेशर पड़ा, उसमें ये आसन जो है ये उसमें आपको सुकून देगा। तो ये संपुटन, इस चीज को आप समझिएगा, सैंडविच बनना, इसको आप समझेंगे तो आपको लगेगा कि वाकई में दो आसनों के कॉम्बिनेशन से हमें कितना अच्छा लाभ जो है वो मिलने वाला है। तो ये हमारा हो गया ऊपर ऊर्ध्व प्रसारित पादासन और ये सुप्त बद्ध कोणासन। एक बार चुन्नी से आप करके देखिएगा, ये आपको बहुत अच्छा सपोर्ट देगी और आपको ऐसा लगेगा कि मेरे से नहीं हो रहा था लेकिन इससे होने लग गया है। और धीरे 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 आपके पांव खुल जाएंगे। आपको पैरों में जिनको थाइज में बहुत ज़्यादा फैट है, जिनको यहाँ खिंचाव रहता है, टाइटनेस रहती है, पिंडलियों में टाइटनेस रहती है, पेट में टाइटनेस रहती है, उनके लिए एक ही रामबाण ये सैंडविच आपको काम आएगा। तो आप करके देखिएगा और आपको लाभ मिले, ऐसी अपेक्षा मैं हमेशा करता हूं। हाँ, थोड़ा सा ये भी ध्यान रखें कि अगर कोई किसी को बहुत हैवी घुटना का पेन है, कोई घुटना दर्द है, तो देखिए आप इसको ये मोड़ने वाला नहीं करें, ये डॉक्टर की राय से ही आपको करना चाहिए। हाँ, इसमें ये और है कि अगर जैसे किसी को यहाँ पेट से संबंधित खिंचाव चाहिए, यानी जैसे पीसीओडी, पीसीओएस की प्रॉब्लम होती है, उसमें माताएं मैंने करेंगी तो पेट में जो क्रैम्प आते हैं उसमें भी इस आसन से बहुत अच्छा रिलीफ मिलने वाला है, आपको एक लाभ जरूर मिलेगा, ऐसी मैं अपेक्षा करता हूं। लेकिन मैं हमेशा ये आपसे गुजारिश जरूर करता हूं कि कभी भी गंभीर रोगों में, कभी भी ऐसी स्थितियों में कि आपको आसन ना करने हो तो मत किया कीजिए, ये मैं आपको सावधानी हमेशा बताता हूं। तो आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए। और ये हमारा जो है ये सैंडविच के बारे में आज एक चर्चा थी। तो दीजिए इजाजत मुझे डॉक्टर मनोज योगाचार्य को, त्रिनेत्र टीवी के लिए त्रिनेत्र योगधाम से नमस्कार।